नमस्कार दोस्तों, मैं आशीष कुमार पाल और आप देखना शुरू कर चुके हैं द rural India. अक्सर हम ग्रामीण क्षेत्रों में जाते हैं और ग्रामीण क्षेत्रों से कुछ न कुछ खबरें आप सबके लिए लेकर आते रहते हैं। कई दिनों से शारीरिक स्वास्थ्य ठीक न होने की वजह से मैं कोई वीडियो अपलोड नहीं कर पाया, लेकिन आज हमें एक घटना के बारे में पता चला और ये घटना आज की नहीं है, ये घटना तीन आठ दो हज़ार तेईस की घटना है और हम इस वक्त मौजूद हैं पिलकिछा के सिमराहा गांव में और यहाँ पर हमारे साथ हैं धर्मेंद्र निषाद जी। इनके साथ दोस्तों बता दूं, एक ऐसी घटना घटी है, इतनी अप्रिय घटना है, कोई भी हो आप बताइए कि अगर आपकी फैमिली है और आपकी फैमिली का कोई भी मेंबर आपको छोड़कर जाए तो दुखों का पहाड़ टूट पड़ता है और पूरा गांव ही शोकाकुल होता है, शोक में सब लोग डूब जाते हैं। लेकिन इनके साथ यह हुआ है कि इनका इकलौता पुत्र, इकलौता इनका बेटा राजकुमार निषाद जिसका नाम था, सोलह साल का था, सुबह पाँच बजे उसे पेशाब लगती है और वो आता है घर के पीछे। अक्सर गांव में ऐसा आप देखते होंगे कि घर के सामने तो कोई जाता नहीं, आगे पीछे ही लोग जाते हैं जब शौचालय की सुविधा नहीं होती है तब। तो गांव में बहुत लोगों के पास शौचालय हो चुका है, खैर सरकार ने तमाम योजनाएं लाई शौचालय के लिए, लेकिन इनके पास आज भी शौचालय मुहैया नहीं है। तो इनके साथ ये जो घटना हुई, फिर बच्चा आता है, आप देख सकते हैं विजुअल में कि ये तार लगा हुआ है और इस तार को आप अच्छे से देखिए, इसी घेराबंदी किया गया है बांस के जरिए इस तार को। और आप देखिए कि ये, ये तार है और इसमें कोई सप्लाई अब नहीं है, पहले सप्लाई थी। वो लड़का आता है और यहाँ पर खड़ा हो, यहीं पे आकर के खड़े होकर के वो पेशाब करता है। उसके बाद चाहे उसकी जो यूरिन हो उससे वायर टच हो या फिर कहीं से टच वायर ही उससे टच हो गया हो। इसके बाद ये घटना हो जाती है कि बच्चे को करंट लगती है, ऑन द स्पॉट डेथ हो जाती है। तो आप देख सकते हैं कि वो तार लाए कहाँ से थे सर?
वो तार तो देखिए वो सामने वाले घर से लेकर आए थे, ठीक। घर के मतलब जो वायर गया है सप्लाई जो 440 वोल्ट का मेन तार था, उसमें से वो लोग कटिया बजा के लाए थे, जो कि अवैध तरीके से लेकर आए थे।
वैसे भी अवैध तरीका ही है क्योंकि घेराबंदी करना, तारों को लगाना, करंट के जरिए घेराबंदी करके जानवरों को रोकना, जानवरों को मारना भी एक तरीके से अवैध ही है।
जी।
तो सरकार इस चीज़ को मानती है, इस पर कानून भी है। और ना आप कटीला तार लगा सकते हैं, ना करंट उसमें दे सकते हैं और ना कोई jhatkamachine लगा सकते हैं।
जी।
तो और आपके घर के पीछे तो बिल्कुल इनका राइट नहीं होता है क्योंकि जहाँ पर लोग रहते हैं वो जन
घर के घर के पीछे। और दूसरा क्या है कि यहाँ पे ना तो ये कोई मतलब खेती कर रहे हैं ना ऐसा कोई है, आप देख सकते हैं सामने से, दिखाइए इधर।
बिल्कुल आप देख सकते हैं कि बिल्कुल खाली पड़ा एक है और इसमें कुछ भी खेती ऐसी नहीं होती जिसके लिए इनको घेराबंदी करने की ज़रूरत पड़ी। फिर घेराबंदी क्यों की है?
भाई उनकी मानसिकता है, वो मतलब प्रताड़ित करना चाहते हैं। हमारे घर के मतलब बगल में उनकी ज़मीन है और हम काफ़ी समय से उनसे प्रताड़ित हैं। और
कोई मसला आपका पहले से चल रहा था उनसे?
पहले से मसला तो कोई ऐसा खास नहीं है, लेकिन यही ज़मीनी विवाद चलता रहता है हमेशा। आप साम जी, ऐसा कोई केस नहीं चल रहा है, लेकिन कई बार मतलब जैसे कि ज़मीनी विवाद चलता रहता है।
अच्छा, कुछ केस वगैरह चल रहे हैं क्या? अच्छा, ज़मीनी विवाद चलता रहता है।
जी, उसी रंजिश में शायद ये मतलब ये लगाए हैं, उसी रंजिश में ये बाउंड्री लगाए हैं कि ताकि ये मतलब किसी न किसी तरह से प्रताड़ित हों।
हाँ, तार लगाए। और जब अच्छा, जब इस तरीके की घटना हो गई, आपके बेटे की डेथ हो गई, तो उसके बाद वो आए कि नहीं आए?
जी। जी। जी, यहाँ पे आए थे उनके मतलब जो श्रवण कुमार तिवारी और उनकी पत्नी जो है यहीं खेत में काम कर रहे थे। घटना स्थल पे आए और आने के बाद हमारी माँ ने उनसे बोला कि हमारा बेटा तो आज चला गया इस दुनिया से आपकी वजह से।
हम्म,
तो उन्होंने जवाब दिया कि चला गया तो तुम्हारा गया, मैं क्या कर सकता हूँ उसमें, मैं वो मेरी ज़मीन है, मेरी मर्ज़ी है, मैं चाहे जैसे लगाऊँ।
अच्छा।
ऐसे उन्होंने जवाब दिया।
अ, उनकी ज़मीन है, उनको लगता है कि वो उस पे जो करे वो उनका अधिकार है, लेकिन उनके अधिकार की वजह से अगर किसी के अधिकार का हनन हो तो ये तो इलीगल है, अवैध है, कानून इसको अ, अवैध मानता भी है।
उनका अधिकार है। अवैध कानून के खिलाफ ही सारी का मतलब जो भी कारकू कारतूत किए हैं सारा खिल कानून के खिलाफ है, क्योंकि मतलब
फिर इसके बाद जब ऐसी चीज़ें हो गई फिर आप गए प्रशासन के पास, एफआईआर वगैरह हुआ?
देख देखिए, घटना स्थल के समय तो मैं था नहीं, मैं ऑलरेडी बाहर रहता हूँ, आउट ऑफ कंट्री।
हम्म।
हमारी फैमिली मतलब जैसे मेरी माँ है, मेरी वाइफ है और बच्चे हैं और घर में कोई सीनियर नहीं, हमारे फादर हैं जो कि बुज़ुर्ग हैं, तो घर से बाहर कहीं जाते नहीं हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
और <clears throat> बाकी मित्रगण लोग जो भी गए थे थाना पे, तो थाना प्रभारी जो भी हैं घटना स्थल पर नहीं आए और ना ही कंप्लेन लिखे।
हम्म। हम्म। हम्म।
कंप्लेन जो है जब पूरी जनता जो है कि आक्रोशित हो गई और जो है धरना प्रदर्शन पे उतरने का मतलब रुतबा बना लिया, तब जाके दबाव में आके चाहे किसी कारणवश फिर जो है हमारी कंप्लेन दर्ज हुई।
हम्म। हम्म। कंप्लेन दर्ज हुई। यहाँ पर प्रशासन के लोग पहुँचे थे?
प्रशासन के लोग हमारे आने के बाद पहुँचे हैं, उससे पहले नहीं आए हैं।
अच्छा, आए तो फिर क्या क्या देखा उन्होंने और क्या आश्वासन दिया, क्या बोला?
उन्होंने आश्वासन कुछ नहीं दिया, बस ये बोले कि मतलब कड़ी से कड़ी सज़ा मिलेगी, कार्रवाई होगी, बट जो उन्होंने मुकद
तो मुकदमा कौन कौन सी मुकदमे में धारा कौन कौन सी लगाई है उन्होंने?
उन्होंने मतलब धारा ये लगाई है 304, आईपीसी की धारा 304 लगाई है, जो कि आप ये देख सकते हैं सामने जो वायर है, खुला वायर है, इसमें 440 के वोल्ट का वोल्टेज का जो है सप्लाई देते हैं जिसकी ज़मीन है।
हम्म। हम्म। हम्म।
और आप भी ये जानते होंगे कि मतलब किसी भी खुला तार को अगर छुआ जाएगा तो ऑन द स्पॉट डेथ हो सकती है, हो जाएगी, हंड्रेड परसेंट हो जाएगी। लेकिन कानून इस चीज़ को नहीं मान रहा है, प्रशासन इस चीज़ को नहीं मान रहा है। वो कानून बोल रहा है मतलब प्रशासन बोल रहा है कि इसमें 304 ही लगेगा, जो कि मतलब ये अनजाने में हो सकता है, ऐसा कानून मतलब मतलब प्रशासन हमको बोल रहा है। हम प्रशासन
अच्छा, प्रशासन इनको यह कह रहा है कि आईपीसी तीन सौ चार ही इस पे लगेगा क्योंकि वो कह रहे हैं कि अनजाने में हो गई, अनजाने में होने वाली ऐसी घटनाएँ हैं।
जी। जी।
लेकिन एक बात बताइए, मैं आप सबसे दर्शकों से पूछना चाहता हूँ, जब आप khetibadi करते हैं, कृषि के कार्यों को करते हैं, तो फसलों को अपने बचाने के लिए जो छुट्टा पशु हैं, आवारा पशु हैं, उनसे बचाने के लिए इस तरीके के आप कृत्य कर सकते हैं। आप नेट लगा सकते हैं, लोहे वाला भी आता है, उसकी जाली आती है, वो भी लगा सकते हैं। लेकिन झटका लगाना, करंट दे देना, ये किसी भी तरीके से लीगल नहीं है। मैं तो यही चाहता हूँ कि प्रशासन सही मायने में कार्रवाई करे। तो भैया मैं तो जानता हूँ कि कानून जो है, लोग कहते हैं कि राइट टू इक्वलिटी की बात है, समानता का अधिकार है, लेकिन क्या कानून में सबको समान अधिकार है?
नहीं मिल रहा है।
क्या न्याय व्यवस्था जो है वो सबके लिए समान है? इस घटना को देखने के बाद और इनके आरोपों के बाद यही लग रहा है, खैर इनके आरोप हैं और एक्चुअल चीज़ क्या है, जब मैं उनसे बातचीत करूँ तब जा कर के मैं समझ पाऊँगा कि वो इस पर उनका वक्तव्य क्या है, वो किस तरीके से इसको देखते हैं और समझते हैं। भैया आप प्रशासन से क्या दरख्वास्त करना चाहेंगे?
प्रशासन से हम यही रिक्वेस्ट करके दरख्वास्त करना चाहते हैं कि मतलब जो दफ़ा लगाई गई है उस दफ़ा को कन्वर्ट करके मतलब और कड़ी दफ़ा लगाई जाए और कड़ी से कड़ी सज़ा मिले मुजरिम को, जो मतलब हमारे खिलाफ साजिश रची गई है। और <clears throat> इससे ज़्यादा और हम क्या कह सकते हैं, बाकी तो सब ठीक है।
अभी तो जिस तरीके का माहौल है आपके घर में, फिर ज़्यादा सवाल करना भी उचित नहीं समझता मैं, क्योंकि एक मर्यादा होती है पत्रकारिता की, एक दायरा होता है, उसी में रह कर के सवालों को पूछा जाना चाहिए।
जी।
तो दोस्तों ये थे हमारे साथ धर्मेंद्र कुमार निषाद जी और इनके बेटे ही थे राजकुमार निषाद, जो मैं सोलह वर्ष के थे। आज सोलह वर्ष में वो इस दुनिया में नहीं है। लेकिन आप सोचिए कि उसका कारण क्या है। एक बार ऐसा होता है किसी की नेचुरल डेथ हो जाए, किसी की लंबी बीमारी के बाद डेथ हो जाए तो समझ में आता है। ऑन द स्पॉट इस तरीके की चीज़ें एक्सीडेंटली हो जाएं तो इंसान फिर समझ नहीं पाता, उसको सोचने का मौका नहीं मिलता बहुत ज़्यादा।
आज दिनांक तीन अगस्त 2023 को थाना खुटहन क्षेत्रांतर्गत पिलकिछा ग्राम में राजकुमार निषाद नामक युवक की खेत में लगे बिजली के तार में सटकर मौत हो गई। उक्त घटना के संदर्भ में परिजनों द्वारा दी गई तहरीर के आधार पर समुचित धाराओं में अभियोग पंजीकृत किया गया है। नामजद अभियुक्तों की गिरफ्तारी हेतु तीन टीमों का गठन किया गया है। शव को पोस्टमार्टम वास्ते मर्चरी रवाना किया गया है। अन्य विधिक कार्रवाई की जा रही है।